आज अगर हम ये देखे कि सबसे important sense organ कौन सा है तो वो है हमारी आखे और आखों के उपर इतना ज्यादा pressure आ जाता है because of social media, because of mobile, because of TV तो हम अपनी आखों का ध्यान नहीं रख पाते हैं जिसके वज़े से बहुत सारे issues होते हैं of course there are other reasons also, कुछ और भी वज़े हैं जिनकी वज़े से हमारी आखों में दिक्कत आ सकती है but जो major reason है वो है devices, screens, laptop, computer, television तो आज की वीडियो में जानेंगे 5 ऐसी exercises जिसको करने से आपकी आखों का strength अच्छा रहेगा और अगर आपको चश्मा है तो शायद हो कम भी हो सकता है so it's a 5 minute video, follow along with us and see the benefits if you practice it in the long run so before we begin the exercise, it's important to know that yes, exercises are there, exercise करना जरूरी है but उसका मतलब यह नहीं है कि आप exercise कर रहे हो तो आप कितना भी mobile phone यूज कर सकते हो कितना भी computer यूज कर सकते हो थोड़ी 2-3 चीज़े हैं जो ध्यान रखेंगे जिससे हमें exercise का फाइदा थोड़ा ज्यादा होगा so there are some things that we will take care of so first is of course अगर आप जब बहुत समय तक अपने mobile phone या gadgets को यूज कर रहे हैं computer को यूज कर रहे हैं तो एक simple सा rule follow करेंगे जिससे कहते है 10-10-10 अब इसका क्या मतलब है हर 10 minute में सिर्फ 10 second के लिए at least 10 feet दूर हमें देखना है क्योंकि क्या होता है हम बहुत समय तक पांस पे देखते रहते हैं उससे हमारी आखों का जो muscle है वो tune हो जाता है सिर्फ पांस में देखने के लिए और हमारी दूर की दृष्टी थोड़ी weak हो जाती है इसलिए सिर्फ 10 second के लिए हर 10 minute में 10 feet दूर देखेंगे so that is one और हमारे body में बहुत सारी चीजजे सेट होती है जैसे अंधेरा होता है तो body में कुछ hormones का production होता है जिससे हमारी नीनद अच्छी होती है वैसे ही जब укजाला होता है जब सवेरा होता है तो जैसे ही सूरच की रोश्णी में हम जाते हैं मैं बहुत तेज रोशनी की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप cloud में भी बाहर जाएंगे तो वो बहुत ज्यादा रोशनी है, जिससे हमारी आखों में, जिससे हमारे शरीर में कुछ चीजे सेट होती है, ऐसे hormones produce होते हैं, जिससे हम alert हो सकते हैं, तो that is second point, कि हम बाहर जाए, थोड़े समय के लिए तो बाहर जाए, बट बाहर जाके तूर की चीजों को देखनी की आदत डाले, तीसरा, of course, diet, अगर हम अच्छा खाना नहीं खाएंगे, सिर्फ junk food खाएंगे, nutrient rich food नहीं खाएंगे, carrots हो गया, radish हो गया, तो आमला हो गया, अगर आपको कुछ दिक्कत है तो आप त्रिफला भी ले सकते हो, यह सारी चीजे अगर हम diet में include करते हैं, तो उससे हमारी आखों का सेयत अच्छा रहता है, that is third point, एक point और जरूरी है, अगर आप follow कर सकते हैं, तो अब अपनी screen को black and white कर लीजे permanently, उससे आप देखेंगे, अपनी आप, आपका screen time कम होगा, जो भी आपके पास mobile है, अगर आप किसी और की मदद ले सकते हैं, जिसको technically ज्यादा पता हो mobile के बारे में, उनकी मदद लेके अपने phone को permanently black and white कर लीजे, आपका phone का जो usage है, वो अपने आप कम हो जाएगा, I am guaranteeing this, मैंने किसी को यह पहले बताया था, तो उनोंने कहा कि उनका 66% तक reduce हो गया था screen time, just within 1 week, एक हफते के अंदर ही उनका screen time बहुत ही कम हो गया, तो यह आप और एक चीज़ follow कर सकते हैं, उसके अलावाद definitely exercise करना ज़रूरी है, exercise करते हैं, blood circulation बढ़ता है, आखो तक अच्छे से blood circulation आएगा, तो आखे अपने आप healthy रहेगी, तो यह कुछ चीज़े हैं, जो आप follow करते हैं, तो आपका जो benefit of exercise है, वो और enhance हो सकता है, अब शुरू करते हैं, exercises आखो की, जिससे हमें बहुत ही जादा फाइदा हो, तो पहली exercise का नाम है, palming, करना क्या है, बहुत ही simple है, दोनों हाथों को ऐसे rub करेंगे, थोड़े से हाथ हाथ आपकी गरम होने तक, आप बस अपने आखों पे ऐसे हाथ रखेंगे, आप आखों को प्रेस नहीं कर रहे हैं, मैंने अपने हाथों को ऐसे दबाया नहीं है आख पे, हलका सा आखों पे रखा है, तो जो warm है, जो गर्मा हाथ है, वो आखों तक चली जाती है, आप 10 सेक रख करे, रख करे, रख करे, रख करे, and then hold it for 10 seconds, जब आप ऐसे करेंगे, तो आपको ये, बाद में भी बीच-बीच में ब्रेक लेने के लिए, ये आप प्राक्टिस कर सकते हैं, इस से आपको अपनी आखों के लिए थोड़ा सा और प्रेम बड़ेगा, you will become more aware of your eyes, and more caring about your eyes, third round, एक बार और करेंगे, rub it, rub it, rub it, and keep it, हाथों पे, आखों पे हलके से आपको रखना है, ऐसे प्रेस नहीं करना है, आखों पे मैं दबा नहीं रहा हूँ अपनी हाथों को, सिर्फ जंटल ऐसे रखना है धीरे से, और एक बार करते हैं, and और स्लोली रिलाक्स करेंगे, अभी हराम से बैच जाए, इसके बाद जो भी हम exercise करेंगे, यह आपको जितना comfortably आप कर पाए, उतना ही करेंगे, बहुत ज्यादा आखों पे strain हो रहा है, या अगर मानलो सर में थोड़ा weird type feeling आ रहा है, थोड़ा uncomfortable लग रहा है, तो आप उसको skip कर सकते हैं, या जितना होता है उतना कर सकते हैं, अगले exercise के दो variation है, पहला variation ऐसे है कि आप सीधे बैठे, और धीरे से दाई और देखे, गरदन को ना हिलाए, धीरे से बाई और देखे, और ऐसे धीरे धीरे left to right कर सकते है, 30 seconds के लिए हमको left to right करना है, साथ साथ follow करेंगे, कोशिश करें कि आपको के कोने तक जा पाए, और रिलाक्स, अगला exercise जो हम करेंगी, उसको हम उसमें हम उपर नीचे देखेंगे हैं, तो ऐसे उपर देखेंगे, और नीचे देखेंगे, अगेन 30 seconds के लिए इसको कर सकते हैं साथ साथ, और रिलाक्स, और इसी में ही एक सिंपल सा वेरियेशन है, डाइगनली इस तरफ उपर देखेंगे, डाइगनली इस तरफ नीचे देखेंगे, ऐसे हम 30 seconds के लिए करेंगे, ये वाला मा, ओके, लेट्स दो इट तोगेधर, करते रहें, थोड़ा आखे आपको भारी भारी लग सकती है, प्रिष्ट प्रिष्ट इस तरफ उपर और इस तरफ नीचे दिखेंगे, ती सेकंड के लिए करेंगे, and relax इसी में ये एक variation कर सकते है अगर आपको ये थोड़ा uncomfortable लगे तो आप आखों से एक अपना एक point पकड़ ले वहां पे आप अपनी दृष्टी टिका दे और सिर्फ गर्दन को हिलाए ऐसे तो आप आखों को वही रख रहे है और गर्दन को मूव कर रहे है तो इसमें भी आपके आखों का वैसे ही कुछ similar exercise हो रहा है आप ऐसे देखकी गर्दन को उपर देखकी गर्दन से नीच देखके so it is kind of similar movement so I would prefer moving the eyes but you can also move the neck आप गर्दन को भी हिला सकते हैं similar impact होगा so this is second exercise third exercise that we do is called eye push up okay यह eye push up है इसमें आपको क्या करना है अपने अंगुठे को सामने रखना है और अपने अंगुठे की tip पर focus करेंगे और धीरे धीरे पास में लेकर आएंगे जब तक आपको अंगुठे की image single दिखें जहां पर आपको अंगुठा दो दिखने लगया वहां तक लाएंगे और फिर दूर लेकर जाएंगे ऐसे आपको 15 से 20 बार करेंगे so we'll do it together आप pencil से भी कर सकते हैं कोशिश करेंगे कि अंगुठा एक ही दिखता रहे जितना पास आप लेकर आएंगे 5 6 7 8 9 10 1 कभी भी आपको थोड़ा भी डिसकमफर्ट हो सर भारी लगे ऐसा हो सकता है शुरू शुरू में नया नया जब प्राक्टिस करता है तो 6 7 8 9 10 और आखे बन करके 10 सेकिंड के लिए विश्राम करेंगे और दीरे से आंके खोले अब आपको क्या करना है अंगूठे को देखना है और फिर दूर कोई at least 10-15 फीट दूर अगर कुछ अब्जेक्ट है उसको देख सकता है तो इसे नियर एंड फार फोकस करते हैं तो आपको पास में कोई वस्तु है उसके प्रती ध्यान ले जैसे अंगूठा और दूर कुछ है तो वह क्लिर ली दिखना जी तो आपको बस शिफ्ट करना है पहले दस सेकिंड के लिए अपने अंगूठे को देखें और फिर दूर देखेंगे दस सेकिंड के लिए ऐसे पांच बार करने हैं दस सेकिंड के लिए अंग उठा और दस सेकिंड के लिए दूर फिर दस सेकिंड पास में फिर दस सेकिंड दूर फिर दस सेकिंड पास में चौथा राउंड रहे दो बार और करना है हमें दस सेकिंड के लिए दूर फिर दस सेकिंड पास फिर दस सेकिंड दूर और विश्राम करें दूबारा से आखे बन करेंगे दस सेकिंड के लिए आखे अगर भारी लगे तो कोई दिक्कत नहीं आप कल दुबारा फिर पूरा प्रैक्टिस कर सकते अगर आज आज आप ठक गए हैं चलेगा कोई प्रॉब्लम लिए इसके बाद जो में अगला एक्सरसाइस करना है उसे कहते हैं ब्लिंकिंग पुछ नहीं करना है जल्दी दस बार आपको अपनी आखोंको पलक जपकाना है बिलंक करना है कैसे ऐसे करें आज और फिर एक बार आखे बन करेंगे ठोड़ा सा प्रैशर लगाएंगे और वेट करेंगे deputy Safety फिर दुबारा से आखे खोलेंगे 20 सेकंड बात फिर दस बार तेस पल के जपका है इसको अब 20 बार भी कर सकते है and then keep your eyes closed, आखे बंद रखे and be आपसे करेंगे इसको ऐसे ही इसको भी पांच बार करने इसको पांच बार करने हों and close your eyes, eyes कि बन राउंड फूर आखे कुलेंगे पलक जब काएंगे दस से वीज बार हाखे बन एंड एक आखरी बार करेंगे आखे बार एंड लेट गो एक आखरी एकसराइज इसका नाम है नासिग आगरट द्रिश्टी मतलब नाक के और अपने आको को लेकर जाना है तो इसके लिए हमें पहले अंगोटे को ऐसे बाहर रखना है अंगूटे पर फोकस करें और धीरे धीरे अंगूटे को नाग के पास लेकर आए नाग से टच करेंगे और अंगूटे को ही देख रहा है अभी हम 10 सेकेंड का वेट करेंगे यहाँ पर और थोड़ा सा दर्द हो सकता है आगको में पर हम इसको दूर लेकर जाएंगे आगको को थोड़ा रिलाक्स होने दे और दीरे दीरे दुबारा नाग के पास लेकर आए अंगूटे को ही देखते रहना है और दीरे दीरे दूर लेकर जाए वापस थोड़ा सा आखे रिलाक्स हो जाएंगे फिर दुबारा से अको को अंगोठे की तरफ देखते हुए नाक के पास लेकर आएंगे अंगोठे को फिर से दुबारा दूर लेकर जाए और फिर पास लेकर आएं और आखे बन करके दस सकीन के लिए बैठे और दीरे दीरे आखे को जाएंगे यह आप सोने से पहले हर दिन प्राक्टिस कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो और आप इसको हर दिन प्राक्टिस करेंगे सोने से पहले तो कैसे है आखे थोड़ा हैवी लग रही होगी आपको अभी तो नीन जल्दी आ जाएगे एक बार कोशिश करके देखी और सबसे तो टाइम पर सोना और टाइम पर उठना जरूरी है यस थांक यू सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो यू के बी पार दो वाट्साइब कम्यूनिटी दे लिंक इस इन दिस्क्रिप्शन बिलो और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप यह वीडियो भी